हाय गाइस, आज हम बात करने वाले हैं onbeforeprin, onafterprint और ऑन बिफोर अनलोड। ये attribute है, मैक्सिमम आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन अच्छा web developer बनने के लिए आपको सभी चीज़ों के बारे में पता होना ज़रूरी है। तो चलिए अब इन तीनों इन तीनों attribute को अच्छे से समझ लेते हैं। सबसे पहला है onbeforeprin। नाम से आप समझ रहे हैं कि जब हम कोई प्रिंट की कमांड देंगे, प्रिंट की कमांड देने पर आपको क्या एक्शन परफॉर्म कराना है, क्या फंक्शन आपको रन करना है, वो इस attribute की मदद से आप तय कर सकते हैं। दूसरा हमारे पास में है onafterprint। जब आप प्रिंट के लिए कमांड देंगे, प्रिंट होने के बाद जब आप प्रिंट के लिए कमांड देंगे और प्रिंट पेज हो चुका होगा, उसके बाद आपको क्या कमांड चलानी है वो इस attribute से आप तय कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए ये डिपेंड आप पर करता है कि आपने किस तरह का फंक्शन बनाया है और आप क्या काम कराना चाहते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। ठीक है, मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दूंगा और बाकी जो ये एट्रीब्यूट्स हैं इनका यूज़ करके आपको दिखा दूंगा। ठीक है, अब देखिए ऑन बिफोर अनलोड, जब हम किसी पेज को अनलोड करते हैं, मतलब जब उस पेज को हम क्लोज़ करते हैं तो क्या एक्शन परफॉर्म होने वाला है वो हम इससे तय कर सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए हमारा कोई वेब पेज है, कोई हमने ब्राउज़र में विंडो ओपन कर रखी है, हम उसको क्लोज़ करते हैं, तो क्लोज़ करने पर मान लीजिए हम यूज़र से पूछना चाहते हैं कि क्या आप इस विंडो को क्लोज़ करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप onbeforeunload attribute का यूज़ कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम देख लेते हैं onbeforeprin। देखिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं एक हेडिंग लिख लेता हूँ ताकि दिख-, थोड़ा पेज पर कुछ दिखाई तो दे। तो यहाँ पर अभी कुछ नहीं है तो मैं यहाँ पर एक हेडिंग लिखता हूँ, this is heading H three. Okay, ये हो गया this is heading H three. Save करके इस पेज को मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। ठीक है, ये क्या चीज़ है, ठीक है, ये होगा दिस इज हेडिंग एच थ्री। मैंने ये हेडिंग एच थ्री कर दिया। अभी देखिए मैं इस पेज को यदि प्रिंट करना चाहूँ, कंट्रोल पी जैसे ही प्रेस करूँगा, देखिए जैसे ही मैंने कंट्रोल पी प्रेस किया तो मेरे सामने ये विंडो इस तरह की प्रिंट वाली विंडो ओपन हो जाएगी।
में भी हैं और पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन फाइल में भी हैं। यदि आप इनको प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारी website smart mind code dot com पर विजिट करें। ये देखिए, ये मेरे पास में एक विंडो ओपन हो गई है। अब देखिए, जैसे ही मैंने कंट्रोल पी प्रेस किया तो मुझसे कुछ पूछा नहीं गया, डायरेक्टली ये विंडो ओपन हो गई। लेकिन अब मान लीजिए यदि आप चाहते हैं कि यदि यूज़र इस पेज को प्रिंट करना चाहे तो उसको कोई मैसेज दिखाई दे, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एक आप फंक्शन चला सकते हैं। देखिए मान लीजिए मेरे पास में एक फंक्शन है, ये वाला फन, फन के नाम से फंक्शन है, और जैसे ही यूज़र प्रिंट के लिए कमांड देगा तो उससे कुछ पूछा जाए या कोई भी एक्शन परफॉर्म हो, उसके लिए आप यहाँ बॉडी टैग में onbeforeprint लिख सकते हैं, onbeforeprint, ठीक है, onbeforeprint. और यहाँ मैं एक फंक्शन चलाऊंगा फन के नाम से, ठीक है। इस फंक्शन में मैं जो भी एक्शन परफॉर्म करना चाहता हूँ वो यहाँ पे लिख दूंगा। अब मान लीजिए देखिए ये फन के नाम से फंक्शन है, मैं यहाँ पे कोई एक्शन परफॉर्म करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, एक अलर्ट विंडो यहाँ पे बना लेता हूँ और अलर्ट विंडो में यहाँ पर एक मैसेज लिखता हूँ, are you want print the page, okay, ये हो गया। कंट्रोल ऐसे सेव करके इस पेज को अब मैं रिफ्रेश करता हूँ। देखिए अब रिफ्रेश किया, एक बार कोडिंग को समझ लीजिए ध्यान से ज़रा। अभी क्या होगा, जो ये बॉडी है इस बॉडी में मैंने onbeforeprint के नाम से एक attribute लगाया। जैसे ही प्रिंट की कमांड दी जाएगी तो ये फंक्शन कॉल हो जाएगा फन के नाम से। और ये फंक्शन क्या करेगा, ये फंक्शन एक अलर्ट विंडो बनाएगा जिसमें पूछा जाएगा are you want print the page, okay. तो मैं अभी इसको सेव करके इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। अब देखिए मैं कंट्रोल पी प्रेस करता हूँ। देखिए कंट्रोल पी जैसे ही मैंने प्रेस किया तो सबसे पहले मेरे सामने एक वार्निंग विंडो आई और वार्निंग विंडो में यहाँ पर जो मैंने मैसेज दिया था वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, और यू वांट प्रिंट पेज। यदि मैं इसको क्लिक करूँगा तो प्रिंट वाली विंडो आ जाएगी। ये देखिए जब मैं इसको ओके कर दूंगा तभी ये विंडो आएगी। लेकिन यदि आप ये चाहते हैं कि यूज़र अगर प्रिंट की कमांड दे तो कमांड देने पर यूज़र से पूछा जाए कि वो प्रिंट करना चाहता है या नहीं करना चाहता। अगर करना चाहता है तो ओके करे, और अगर प्रिंट नहीं करना चाहता तो कैंसिल कर दे। तो उसके लिए यहाँ पर अलर्ट विंडो की जगह यहाँ पर कंफर्म विंडो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। देखिए अब देखेंगे, ये देखिए अब मैं कंट्रोल पी प्रेस करूँगा तो जैसे ही मैंने कंट्रोल पी प्रेस किया तो यहाँ से पूछा गया are you want print page, यहाँ पर कैंसिल भी है और ओके भी। अगर ओके करूँगा तो प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और इस पेज को दोबारा रिफ्रेश करते हैं, एक बार देखते हैं फिर से। अब मैं फिर से कंट्रोल पी प्रेस करता हूँ और अब की बार मैं यहाँ कैंसिल को क्लिक करूँगा, ठीक है। देखिए कंफर्म विंडो, ये कैंसिल।
अभी देखिए कैंसिल करने पर भी यहाँ हमारे सामने प्रिंट का डायलॉग बॉक्स दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने कोई ऐसा फंक्शन नहीं बनाया है कि यदि यूज़र कैंसिल पर क्लिक करे तो क्लिक करने पर प्रिंट का डायलॉग बॉक्स नहीं आना चाहिए। इस प्रकार की कोडिंग हम आने वाले जावास्क्रिप्ट और जे क्यूरी के जो हमारे course आएंगे उन सभी में बता देंगे आपको, ठीक है। अभी देखिए मैंने आपको कंफर्म विंडो और अलर्ट विंडो आपको लगाकर दिखा दी है कि यदि आप कंट्रोल पी प्रेस करेंगे तो क्या एक्शन होने वाला है वो आपको दिखा दिया है। देखिए इस एक्शन के साथ साथ जो अभी अलर्ट विंडो आए थे और कंफर्म विंडो आए थे उसके साथ में आप कुछ अदर एक्शन भी परफॉर्म करा सकते हैं वेब पेज पर। मान लीजिए यहाँ कंट्रोल पी जैसे प्रेस हुआ तो आप चाहते हैं कि बॉडी का जो बैकग्राउंड है वो कलर चेंज हो जाए, या फिर आपने जो भी अपने वेब पेज पर एलिमेंट बनाए हैं उनमें से किसी एक एलिमेंट पर आप कोई इफेक्ट डालना चाहते हैं। मान लीजिए किसी एलिमेंट की बैकग्राउंड कलर चेंज करनी है या उसका फॉन्ट का कुछ भी चीज़ चेंज करनी है, मतलब कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि जैसे ये फंक्शन कॉल होगा, ये फंक्शन कब कॉल होगा, जब प्रिंट के लिए कमांड दी जाएगी, ठीक है, जब प्रिंट के लिए कमांड दी जाएगी ये फंक्शन कॉल होगा। अब ये फंक्शन मैंने यहाँ पे बनाया है, अब इस फंक्शन से आप क्या करना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे कंट्रोल पी प्रेस होगा, मैं चाहता हूँ कि जो ये हेडिंग है इस हेडिंग का कलर चेंज हो जाए। देखिए मैं यहाँ पर एक्शन परफॉर्म करने के लिए इस हेडिंग पर मैं यहाँ पर इसको एक आईडी देता हूँ डेमो, डेमो आईडी मैंने इसको दे दी। अब यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पर इस आईडी को टारगेट करता हूँ document dot get element by ID, और इस आईडी का जो भी नाम है वो मैंने यहाँ पे दे दिया। और क्या चाहता हूँ कि मैं उसकी बैकग्राउंड जो कलर है वो चेंज हो जाए। ओके, ये कलर कैसे चाहिए, मान लीजिए रेड चाहिए। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, कंट्रोल से सेव कर लेते हैं और यहाँ से अब इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। अब देखिए पेज मैंने रिफ्रेश किया। अब मैं जैसे ही कंट्रोल पी प्रेस करूँगा प्रिंट के लिए जो डायलॉग बॉक्स आएगा, जैसे ही कंट्रोल पी प्रेस होगा तो फंक्शन कौन सा कॉल होगा, फन के नाम से। और फन के नाम से फंक्शन जो कॉल होगा, मैंने उसमें बताया है कि जो ये हेडिंग है इसका कलर चेंज होना है। तो कंट्रोल पी प्रेस करता हूँ। देखिए कंट्रोल पी जैसे ही मैंने प्रेस किया तो आपने देखा कंट्रोल पी के साथ साथ में ये डायलॉग बॉक्स तो ओपन हुआ, साथ ही साथ जो हेडिंग थी उसका बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो गया है। तो ठीक है, आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब मेन चीज़ क्या है वो समझ लीजिए। onbeforeprint क्या करेगा, इस फंक्शन को कॉल करेगा। इस फंक्शन में आप कोई भी फंक्शनैलिटी दे सकते हैं। आपके वेब पेज में कितने भी एलिमेंट है, किस एलिमेंट पर आपको क्या इफेक्ट डालना है, क्या कमांड चलानी है, वो आप पे डिपेंड करता है। जैसे मैंने यहाँ पे कमांड बनाई है, इसी तरह आप एक से ज़्यादा किसी भी तरह की कमांड बना सकते हैं। एक फंक्शन में दस, बीस, तीस जितनी भी कमांड चाहें आप चला सकते हैं। प्रैक्टिस कीजिए, करके देखिए, ठीक है, आप समझ में आ जाएगा आपको क्लियरली।
अब देखिए जैसे मैंने onbeforeprint पर फंक्शन का यूज किया है, इसी तरह मैं onafterprint पर भी कर सकता हूँ। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, onafterprint, onafterprint. अब जब प्रिंट हो चुका होगा, जब पेज प्रिंट हो चुका होगा उस टाइम ये फंक्शन कॉल होगा और ये फंक्शन क्या करेगा, फिर से ये एच थ्री को टारगेट करेगा, ठीक है, और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो रेड कर देगा। ध्यान दीजिएगा दोबारा से, पेज को रिफ्रेश किया, जो हेडिंग एच थ्री है उसका बैकग्राउंड कलर अभी कुछ भी नहीं है। मैं कंट्रोल पी से प्रेस करूंगा, कंट्रोल पी से प्रेस करने पर देखिए बैकग्राउंड का कलर कुछ चेंज नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि मैंने अब की बार आफ्टर प्रिंट वाला attribute यूज़ किया है। जब तक ये प्रिंट नहीं होगा तब तक एक्शन परफॉर्म नहीं होगा। प्रिंट पर क्लिक करूंगा, क्लिक करने पर देखिए जैसे ही प्रिंट हुआ तो ये एक्शन परफॉर्म हो गया, ठीक है। अभी मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ। जैसे ही प्रिंट हो चुका है पेज, तो यहाँ मैंने जो फंक्शन लगाया हुआ है फन के नाम से, उस फंक्शन में जो मैंने कमांड दी है वो रन हो गया है और जिसके रन होने से जो एच थ्री का बैकग्राउंड है वो रेड हो गया है, ठीक। तो देखिए onbeforeprint और onafterprint दोनों attribute आपको समझ में आ गए होंगे। अब बात यह है कि इनका यूज़ कैसे करना है ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। अपने वेब एप्लीकेशन में या फिर आपकी वेबसाइट पर आप किस तरह का एक्शन परफॉर्म करना चाहते हैं ये आप पे डिपेंड करता है। यदि आपको कहीं पर ज़रूरत है कि यूज़र प्रिंट करे पेज को तो उसको कोई मैसेज शो हो या कुछ भी एक्शन परफॉर्म हो वेब पेज पर, वो आप onafterprint या फिर onbeforeprint attribute की मदद से तय कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और जिन लोगों को वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में यस लिख करके रिप्लाई करें। और जिन लोगों को ये वीडियो समझ में नहीं आया है कहीं पर कोई टॉपिक आपको, तो वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको कहाँ पर डाउट है, क्या चीज़ आपको क्लियर नहीं हुई है। कोई चीज़ अगर ऐसी है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा।